ग्लोबल मार्केट में सप्लाई बढ़ने से सोयाबीन और सोयामील की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। इसका असर भारतीय बाजार के ऊपर भी पड़ा है। मध्य प्रदेश की कई मंडियों में सोयाबीन की मॉडल कीमतें न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से भी नीचे चली गई हैं। इससे किसान लागत भी नहीं निकाल पा रहे हैं। उन्हें आर्थिक नुकसान हो रहा है। वहीं ट्रेड को लगता है कि वैश्विक कीमतों में गिरावट के कारण भारतीय सोयामील अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कंपटीशन से बाहर हो सकता है। इससे शिपमेंट धीमा हो सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक soyabean processors association of India के कार्यकारी निदेशक डीएन पाठक ने कहा कि वैश्विक कीमतों में गिरावट आने से हम ग्लोबल मार्केट में पिछड़ रहे हैं। इससे आगे निर्यात को नुकसान होगा। पाठक ने कहा कि आपूर्ति बढ़ने से वैश्विक कीमतें करीब 100 डॉलर प्रति टन कम हो गई हैं। Solvent extractors association of India के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार अप्रैल से दिसंबर 2023 से 24 तक सोयामील का निर्यात बढ़कर 12.1 लाख टन हो गया, जो पिछले वर्ष के 4.46 लाख टन से बहुत ज्यादा है। हाल के महीनों के दौरान अर्जेंटीना से निर्यात आपूर्ति में कमी से भारत को फायदा हुआ, जिसके चलते शिपमेंट में वृद्धि हुई। हालांकि 16 जनवरी को भारतीय सोयामील की कीमतें कांडला से पूर्व 515 डॉलर प्रति टन थीं, जबकि अर्जेंटीना की कीमतें रोटरडैम के लिए सीआईएफ आधार पर चार सौ तिरासी डॉलर प्रति टन थीं। अर्जेंटीना और ब्राजील में उत्पादन में सुधार का असर आने वाले वर्ष में वैश्विक कीमतों पर पड़ेगा। दरअसल सी बोट सोयामील शुक्रवार को एक दशमलव दो छह प्रतिशत गिरकर तीन सौ तिरपन दशमलव सात शून्य डॉलर पर था। वैश्विक रुझान को देखते हुए सोयाबीन और सोयामील की घरेलू कीमतें, जो पिछले कुछ महीनों में बढ़ी थीं, हाल के हफ्तों में इस प्रवृत्ति को उलट दिया है। इंदौर में सोयामील की एक्स फैक्ट्री कीमतें अब नवंबर के मध्य में पैंतालीस हजार सात सौ से छियालीस हजार के मुकाबले चालीस हजार से चालीस हजार पाँच सौ प्रति टन के आसपास मंडरा रही हैं, जो लगभग बारह प्रतिशत की गिरावट है। इसी तरह बेदी कांडला बंदरगाह पर एफओबी कीमतें, जो नवंबर के मध्य में सैंतालीस हजार दो सौ पचास से सैंतालीस हजार सात सौ पचास रुपये के मौसमी उच्चतम स्तर पर थीं, अब बयालीस हजार से बयालीस हजार पाँच सौ रुपये के आसपास मंडरा रही हैं, जो लगभग ग्यारह प्रतिशत की गिरावट है। इसके अलावा मध्य प्रदेश की कई मंडियों में सोयाबीन की मॉडल कीमतें नीचे हैं और तीन हजार आठ सौ से चार हजार सात सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में हैं। खरगोन की मंडियों में गुरुवार को मॉडल कीमत तीन हजार आठ सौ रुपये थी, जबकि नीमच में यह चार हजार सात सौ रुपये थी। नवंबर के मध्य में कई मंडियों में मॉडल कीमतें 4,800 से 5,200 रुपये के स्तर के बीच थीं। 2023 से 24 मार्केटिंग सीजन के लिए सोयाबीन का MSP 4,600 रुपये प्रति क्विंटल है।
पाठक ने कहा कि इंदौर में उचित औसत गुणवत्ता वाले सोयाबीन की कीमत शुक्रवार को चार हजार पाँच सौ पचासी रुपये थी, जो कुछ महीने पहले चार हजार सात सौ पचासी रुपये थी। दरअसल खाद्य तेलों का रिकॉर्ड आयात घरेलू बाजारों में सोयाबीन की कीमतों को प्रभावित कर रहा है। उच्च खाद्य तेल आयात के कारण घरेलू मिलों और क्रशरों की मांग बहुत कम है। इसके अलावा सोयाबीन और sarson का उत्पादन भी बेहतर हो रहा है, जिसके चलते कीमतों में तेजी थम गई है। Bureau report, market times TV.